हेलो एवरीवन, I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं Simple One के बारे में, जिन्हें अपनी गाड़ी डेढ़ साल पहले इंट्रोड्यूस की थी और डेढ़ साल हो चुके हैं जिन्होंने अभी तक अभी एक भी अपनी व्हीकल delivery नहीं की है। और जो राइट now मैं देख रहा हूँ, इनकी जो बुकिंग है एक लाख प्लस बुकिंग आ चुकी है इनकी गाड़ी की, जो देखने में काफ़ी ह्यूज बुकिंग है। दो से तीन महीने पहले इनकी जो बुकिंग थी वो थी पैंसठ हज़ार बुकिंग आई थी गाड़ियों की। और जब मैं राइट now देख रहा हूँ, इनकी वन लाख प्लस बुकिंग आ चुकी है Simple One की। और दोस्तों मैं delivery की बात करूँ, वो शुरू होने वाली थी मार्च में, पर अब वो पोस्टपोन्ड हो चुकी है, जिसको देखते हैं उन्होंने अपनी डेढ़ महीने की टाइमिंग बढ़ा दी है और फरवरी में पेमेंट इनकी विंडो होने ओपन करवाई थी। वो अब कह रहे हैं कि अब हम मार्च में अपनी पेमेंट विंडो ओपन करेंगे। ये कोई एग्जैक्ट न्यूज़ नहीं है, ये एक र्यूमर है जो बताया गया है। उनके र्यूमर्स ज़्यादातर सच ही निकलते हैं। वैसे जो delivery है काफ़ी डिले हो रही है, जिसको देखते हुए कंपनी ने राउंड अप करते हुए एक सौ पैंसठ करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, जो काफ़ी देखने में, में बहुत ही बड़ा इन्वेस्टमेंट है। आपको काफ़ी आर्टिकल्स मिल जाएंगे। अब ये जो फंड रेस किया है इसलिए किया है ताकि इनके प्रोडक्शन में काफ़ी तेज़ी आने को मिले और उनका प्रोडक्शन काफ़ी तेज़ हो। प्रोडक्शन तो हो रही है, पर कंपनी ने और से कहते हैं इन्वेस्टमेंट किया है ताकि प्रोडक्शन इनकी और बढ़ सके काफ़ी जाके। अभी जो इनकी फैक्ट्री है विजन 1.0, जहाँ पे कम से कम 700 प्लस वर्कर काम कर रहे हैं और जो Simple One की Electric Scooter को बना रहे हैं। वैसे तो इनके पास बहुत बड़ी टीम है और टीम को मैनेज करने के लिए भी पैसे लगते हैं और इनके जो मैनेजर्स हैं उनको भी रखना पड़ता है और उनको भी पैसे देने पड़ते हैं। क्वालिटी चेक्स होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, इवन टेस्टिंग के लिए और आर एन डी के लिए भी टीम होती है। जब इतने सारे लोग हो गए उनकी पेमेंट होती है, प्लस गाड़ी बन आने के पेमेंट होता है, बहुत ज़्यादा पैसा लगता है। उस चीज़ को ओवरकम करने के लिए funding रेस की जाती है। वैसे ये कंपनी अकेली नहीं है जो फंड रेस कर रही है, इसके अलावा बहुत सारी स्टार्टअप कंपनी है जो ऐसे फंड रेस करती है जिससे इनके जो प्रोडक्शन है और आर एन डी कंटिन्यूस चलते रहे। अगर ये सारी चीज़ें नहीं करेंगे, क्योंकि हर चीज़ डिले होना स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप सोचें कि आपने बुकिंग अमाउंट, तो उस बुकिंग अमाउंट से प्रोडक्शन स्टार्ट कर सकते हैं, बट जो बुकिंग अमाउंट आपने दिया होगा मोस्ट प्रोबेबली यूज़ हो गया होगा इनकी फैक्ट्री बनाने में या प्रोडक्शन लाइनअप बनाने के लिए। जो रैम्प्स बनते हैं उसको बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ें इंपोर्ट की जाती हैं, बहुत सारी चीज़ें लोकली यूज़ की जाती हैं। जब इतना सारा इन्वेस्टमेंट होता है तो पैसा काफ़ी लगता है चीज़ों को जानने के लिए, और बहुत जल्दी इनको delivery भी करनी है। अगर एक लाख से भी पचास हज़ार लोगों ने पेमेंट कर दिया तो सत पचास हज़ार गाड़ी को बनाने में इनको बहुत टाइम लगने वाला है, क्योंकि अगर हम नॉर्मल भी देखें तो कोई भी कंपनी पर डे चार सौ से छः सौ गाड़ी बना पाती है। तो आप सोच सकते हैं कि एक लाख गाड़ी बनाने में कितना टाइम लगने वाला है, तो उतना ही डिले होगा इनकी delivery में। वैसे तो ये डीलर डीलरशिप बना रहे हैं धीरे धीरे, अगर डीलरशिप ओपन हो गई तो गाड़ी डायरेक्ट कस्टमर पे जाएगी, पर अभी तो डोर स्टेप वाला फंडा चल रहा है।
बुकिंग करो, गाड़ी घर मिल जाएगी और काफ़ी डीलरशिप के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो शायद डीलरशिप मिलना शायद स्टार्ट हो जाएगा, पर कब से होगा उसका पता नहीं, बट मिल जाएगी। बस आज का अपडेट यही था कि फंड रेज हो चुकी है, एक लाख प्लस बुकिंग आ चुकी है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो इनके अपडेट। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो थैंक यू सो मच.